नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Defence Show के एक और एपिसोड में, जहां मैं लेकर आता हूं आपके लिए डेली डिफेंस अपडेट। भारतीय एयरफोर्स शुरू से ही कहता आया है कि उसे एक सौ चौदह MRFA जेट्स की तत्काल जरूरत है। मतलब एयरफोर्स अपनी जरूरत को लेकर काफ़ी वोकल भी रहा है पास्ट में। हालांकि MRFA deal कभी सेकेंड स्टेज तक नहीं पहुंच पाया, जहां पर जितने भी एयरक्राफ्ट कंपनी वेंडर्स है सबको रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल भेजा जाना था ताकि एयरफोर्स के टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स और ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी पर विचार किया जा सके। भारतीय एयरफोर्स चाहे जितना भी वोकल रहा हो इसे लेकर, लेकिन भारतीय सरकार इस डील को लेकर हमेशा असमंजस की स्थिति में रहा है शुरू से ही, और इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं जिस पर एक वीडियो में आप लोगों के लिए जल्द जल्द ही अलग से बनाऊंगा। लेकिन डिफेंस सोर्सेज की माने तो भारतीय एयरफोर्स को अब MRFA फाइटर जेट्स की जरूरत ही नहीं पड़ने वाली, बल्कि इस जरूरत को भारत अपने दम पर और मेड इन इंडिया प्रोग्राम के तहत ही पूरा कर लेगा। सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं ताकि आपको सारे डिफेंस अपडेट रेगुलर समय पर मिलते रहें। डिफेंस सोर्सेज की माने तो अगर MRFA प्रोग्राम को फास्ट ट्रैक मोड पर भी लाया जाता है तब तक भारत अपने दो 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट और एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को डेवलपमेंट ट्रायल्स कंप्लीट कर रहा होगा उस वक्त। इसमें दो हमारे 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट होंगे तेजस mk2, तो दूसरा होगा भारतीय navy के लिए बनाया गया Tedbf। रिपोर्ट्स के मुताबिक अब भारत के इन तीनों फाइटर जेट प्रोग्राम पर काफ़ी तेज़ी से काम किया जा रहा है और इनके लोकल इन हाउस डिज़ाइन और डेवलपमेंट पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। इसी को देखते हुए कहा जा रहा है कि भारत अपने इन 114 एयरक्राफ्ट की ज़रूरत को अपने इंडिजिनस फाइटर जेट प्रोग्राम के तहत ही पूरा कर लेगा। अगले चार साल के अंदर ही तेजस mk2 और AMCA का प्रोडक्शन शुरू होने का अनुमान है और भारतीय एयरफोर्स तेजस mk2 के छः स्क्वाड्रन और AMCA के सात स्क्वाड्रन लेने के लिए पहले से ही प्रतिबद्ध है और इसके नंबर आने वाले समय में जरूर बढ़ाए जाएंगे। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का साफ साफ कहना है कि अगर भारतीय एयरफोर्स MRFA प्रोग्राम को कूड़े में डालता है तो वह भारतीय एयरफोर्स की ज़रूरत को आराम से पूरा कर सकता है, जिसके मुताबिक HAL को हर साल 30 फाइटर जेट बनाने होंगे, जिसे करने में HAL पूरी तरह से सक्षम है। ADA एक और 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट प्रोग्राम पर काम कर रहा है जो भारतीय navy के एयरक्राफ्ट कैरियर से ऑपरेट किया जा सकेगा। यह एक 26 टन का फाइटर जेट होगा और इसी का एक अलग वेरिएंट है जो कि साढ़े चौबीस टन का एयरक्राफ्ट भारतीय एयरफोर्स को भी ऑफर किया गया है, जिसके अंदर कुछ कस्टमाइजेशन करके MRFA प्रोग्राम की भरपाई किया जा सकता है। भारत के पास तीन made in India fighter jets होंगे आने वाले कुछ ही समय में, जिसमें साढ़े सत्रह टन का single engine Tejas mk2, पच्चीस टन का फिफ्थ जनरेशन AMC और छब्बीस टन का डबल इंजन Tedbf। और HAL ऑफिसर्स का साफ साफ कहना है कि अभी के हालात में MRFA प्रोग्राम का कोई महत्व नहीं है, क्योंकि भारत इन 114 multirole fighter जेट्स की ज़रूरत को खुद अपने दम पर पूरा करने वाला है। बाकी दोस्तों आपकी क्या राय है इसे लेकर comment सेक्शन में जरूर मेंशन करें। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ बहुत जल्द। जय हिंद, जय भारत।